हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब लोग दोस्तो एक पर फिर से आपका हमारे चैनल पर स्वागत हैं दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ त्रीकोनमीति का अनुप्योग यह हमारा अगला पाच नममर है मतलब हमने पहले 10 नमबर का तैयार कर लिया है अब हमारा जो कोस्चन जा रहा है वो अगले 5 नमर की यह जा रहा है इसमें तो नीधियान से जय सो दीखें इस जो हम दो कोनिमी दिपढ़ है ने इसमें पहली रावगा सायन फिर्टा को टेटा कोशीट टीटा खिटी ने चेट पढ़ाऊंगा इनका अनुपात पढ़ाऊंगा और इनके डिगरी मतलब आप लोगों ने पढ़ाओंगा अगर नहीं पढ़ांगे दोस्तो तो टेंशन मत लिजी मैं आपको सबको अभी धीरे धीरे बताओंगा और वो सब अब आपको जितना जरूरत है उतना मैं आपको बता दो अगर आप मानले कहीं पर गया बहुत दूर जगा और वो इलाक बहुत तुचा है जैसे आप मालने जी कुटूब में आए अब आपको जानना है कि कुटूब में इतना उच्चा है इसका हाइट कितना होगा हाइट कितना अगर ना तो उस हाइट का पता करने के लिए हम लोग इसका त्रिकोनमित्य का अनुपड़े का उपयोग करते हैं उसका हाइट जान सकत का कीसे पता चलिए टुटूब मिनारी ईवडै अगर दोली ही, तो हम उसके ही पता कर सकते हैं अगर दोलएक निकालने का यह अक्ते तरिका है कितन साइक ठ्सक्डाओ क्यों इनकाले कर निकाल लोग सकते हैं जैसे हम लोग अगर चल जाए बूर्च खलिपा का को हाइड नहीं पता है लेकिन आप पुरा अंदाजा लगा सकते हैं कि 60 दीघ्री अंगर पर जुका होगा उसके सब-सब कितना दूर है बूर्च खलिपा से उस अंदाजा से आप पूरा पूर्च खलिपा का हाइड पता कर करें हैं दोस्तों आफ जादा यूज है किसी वी चीज का दूरी यह वाई किसी वी सीज्ट का उच्छा इसका बहुत अच्छी से जान सकते से हुल को देखते हुए हमारे जो एक्सराइए 9.1 में है ना टोटल पंदरा कोस्टन है नए बुक ही सबसे पुराने बुक में सोल है खटा दिया गया है अब उन्हीं पंदरा कोस्टन को हम सॉल्व करेंगे और दोस्तों इन पंदरा कोस्टन में भी मैं आपको जो जो इंपोर्टन इसको बहुत अच्छी से कर दीजिएगा ताकि आपका नेग्जा में पांच मांक्स कम्प्लेट हो जाए अब चली मैं आपको यहां से करता हूं कोस्टन के सुरुगात आप वीडियो को पूरा देखेगा दोस्तों आपको मजा आएगा ठीक चला मैं आपको सुरू करता हू मैं आपको कोस्टन बुक से पढ़ेता हूं आप इस्क्रीम पर देखेगा पूर्सन क्या बोला है एक सरकस का कलाकार है 20 मीटर लंबी डूर पर चड़ रहा है जो अच्छी तरह से तनी हुई है इसका लंबी डूर लंबी डूर यह उस पर क्या तरह चड़ रहा है 20 मीटर लंबी डूर पर चड़ रहा है और यह जो डूर जो है न यह खंबा है कोई खंबा है उस खंबा कर सीखर से बंधा हुआ है और कि इतना टाइट बंद हो है तो यह उच्छाए बताना है ऊच्छाए बताना है कि खंबा कितना हो जाए तो दूस्तों देखें मैंने आपको बताया था अगर जब भी आपको कर्ण दिया हुए यह से बोलता है क्या दूस्तों कर्ण और आपको लंब निकालने कुछें जोगे कर्द दिया हुआ है हमको क्या बूला है लंबर लिकालने लंबर किसको संबंद रखता है किसका संबंद दों साइन्टेटा ऊसे पराबर क्या होता है दोस्तों अब इसी साइंट जीटा को प्यों करकम चलिए इसका हाइट का पता लगाते कि खंबा की तरा मेंटर हो जाए तो दोस्तों हमको इसको लिखना किस तरह हो देखिए अब आपको पहुता था लिखेगा माना की खंबे की उचाई है जो खंबे का उचाई है हम लोग इसको एच मानले कंवी कुछ है क्या मनने के पिटले अडोरी की लंबाई 20 मिटर दिया हुआ एंगल के ता दिया हुआ टी सी मिटर इस तरह कोन से त्रिभूश बनेगा दूस्त युआ भटनल के किस से समाधों तो यह सहाई धीध्यान पहलता है की कै दिया हुआ एंप में में कुक्षाइन चकालम है दोस्तों अब सथीच है के वह दोस्तों हम लेटे मकें का अवेो रिखेष्ए तो सौन होनित जोस्तों हो स्शारीमी की कर्यां made तो में दिया हुए तूच्छ निकला तीर्छा गोला तो टू एच बराबर हो गया दोस्तो अब क्या करने दोस्तों एच राने दीजिए 20 अर ये जो दू है नीचे आ गया तरसरी में अब्लाब खंदी की उचाई जो एवी है वह कितना आया? दरस निटर मतलब बुजू सरकस का कहला का चड़ रहा है 10 मिटर लंगा है खंबा से बादा में रस्ची का डोई उस पर चड़ रहा है तो हम ने खंदी की उचाई बता दिया है किपट नरी तो नहीं नहीं है ? मैं आपको एंगल बता होना जाहिए कितना डिप्ली हो तो वह नहीं पता होना चाहिए नहीं पता है तो मैं आपको बता दूद धाना तो साहन्तीछी डिप्ली के विरॉते चले दोस्तों अब हम बढ़ते सकेंड कुश्चन देखें कि दोस्तों बहुत तीजी है पहले समझेगा समझेगा बहुत तेजान दिया इतना तेजान दिया कि एक पेड़ खड़ा था वह खड़ा था तो क्या वह बीच से टूट गया और इस परकार तूटा ना कि वह जमीन स सेकेंट्न क्रहकर 30 दीगरी का एंगल बनाता है मतलब इतना पेल डूट गया और जमीन से टुट खड़ा करकर कि Stuff तोट दूटा के जमीन से आठ मिंटेर दूर पर जाके मुड़ने पर वो 30 डिवरी का एंगल बनाया और यहां कितना दूर जागी इरा दूस्तों दूस्तों हमको निकालने क्या होन दो दोस्तों यहां से पता चल को कि लंभ कार संब्साम्द्रि बताते हैं किसका संब्साने दोस्तों तैंड घिलता का करेंदे लंब नुको ए इतना चलिए मैं अपको बताता हुआ ताप को सो लिखना किसे है दूस्तो माना की पीड़ क्यों चाहिए प्रिल्व जो है नहां सेहां तिंव मतल applies BD कि फिर कितना दुर पर गिए रहा है दौस्त कि या तुर्फ थे लिडश्टक खिल प्रखर हुआंए यह दुख्ऊ yaş में दौस थे असफर लेसरे ईंगल के थ कितना अगल पर मुणख सब्सक्राइब तो सम्कोन तिर्बूज ए बीसी में लंब और आधार बताते हैं किसका रिलेशन दोस्तों 10 टेटा परावर क्या होते हैं एवी बट्टा बीसी बता दिया न तो 10 कितना डिवी दिया है दोस्तों 30 इवी एगी कितना दिया है दोस्तों नहीं दिया हुआ है चोड़ देए बीसी कितना देए दूस्तों आठ 10 तीज का विल जान देए दोस्तों किता है वन बट्टा रूट तीरी होता है याद कर दो जीए गए 10 लुटीश का दरू 1 बट्रूट रूट इसको तिर्छा को नहीं कि तो रूट थीरी यह बराबर आप तो रूट थी बराबर कितना थे जो स्थ्टो परूट तो आठ वर्ड रूट थी अब हम आगे करने निकालना है किसका संबल बताता है कोस्ठीटा का कोस्ठीटा का आधार दिया हुआ है करने निकालना है मतलब B·H K만 होता है कोस्ठीटा तो यह लिखिएगा इसी प्रकार कोस्ठीटा अगरे दूस्त अगरे दूस्त कोस्ठीटा दिया हुआ है कि आधको नहीं ना प्ता है और निकाल गुंते हैं कोंष्थ रिखिए कोष्थी साफ़ेलों रूटर्ट थिर्टीवैट ग्राव रखिए तिर्षाग कुना दोस्तों पिरसी तोदेखें 2 ृत और 6 डाल रूट-3ac सबढ़ना मैं रूट-3ac सबढ़ना किम देख म क्या है अब देखिए रूट 3 AC आ किया आपको कुछ नहीं करना है यह AC है ना AC को ऐसी रहने दिजी रूट 3 को नीचे लिए दिजी 16 उपर आ दिए आ लिए दोस्तों अब दोस्तों थोड़ा सापको देखने दिजी तो आपको प्रोब्रम नहीं नहीं कर दोस्तों कि इतना है रूट 3 आगे आप देखिए जोस्तों यह पता चलिया अभी काम करता हो नहीं इसको नहीं सीधा कर दें तो इसको जोड़ दें तो पूरा उचे यह पता चल जाएगा ना कि इसको जोड़ेंगे देखिए अब पेड का माने थे दोस्तों बीडी माने तरफ बीडी माने थे तरफ बीडी तो किसको जोड़ेंगे देवी आज पर लास एडी एभी पर लास एडी तो देखिए दो दोस्तों यह भी कितरा है आठ बटा रूट तील मैंने अब भी बताया आपको दोस्तों एसी और एडी बराबर है तो यह क्या हो दोस्तों सुल्दा बटा रूट तील हो ईडी दोस्तों रीपर आच परर लास पर10 तो जोड़ने पर कित्माइंगे चोवीज बटा रूट 3 अब दिमाग नहीं पर नाएगा। कभी भी नीचे रूट में नहीं रहेगा उस रूट का प्वाटा अलब तो क्या करना है उसके लिए तो जो भी नीचे दिया लिए उसी कुपर नीचे से खेंटू कर दीजिए कैसे दोस्तों कर देखिए यानि निखेगा बेडी बराबर 24 पर च्रूट तीन है ना तो जो तो मुल्ह कितना आता है तो इसको इसको काड़े गता है आठ तो हमारा पेड का उर्चाहे कितना निकला दोस्तो आठ रूट तीन मीटर में तो थोड़ा से ऑफ ही यह थिते धीक आप अलोरी देखने देजी। तो देखें दूटने से पहले पेड का एक्टूर रूचाई कितना थार्ट रूट तीन मिटर आठ रूट तीन मतलब रूट तीन दा बेलो गठा देजिए और एड़ सेंडों कर देजिए तो आपको पेड़ का पूर एक्टूर रूचाई पता चल जाएगा ये था मारा सकें अब हम बढ़ें ठर्ट को से पूर जो की वह इससे भी आसा है आप इसे नोट की जिए मैं साइड हो जाता हूं कि चला दोस्तों अब हम बढ़ते कोस्चा नुमर थेरी क्या बोला है ये वो ठेकेदार है वो ना दूब को फीसलन पट्टी बनाएं मैंतलब जिस्पर फीसलन पट्टी यह बनाया पांच वर्से कं वमर के वच्चों के लिए बनाया पांच वर्से से अधिक वच्चों के लिए तो हमको बताना तो देखे तो दोस्तो लंब दिया हुआ है कर्ण बोला निकाले लंब और कर्ण और कर्ण साइंट रिटर बताता है ना तो आपको निकना की से चलिए क्या निकना है एक काम करते हैं दोग हो दोग केस माल लगते हैं और केस कर्ण एसद निकाल अश्घे अगर दिया हुआ है 1.5 अब होको पूंपन क्या है साइन थीटा को है शाइन थीटा कि एफीबटा लिखें अब इसका कहने दोस्तों साइन थीटा सब्सक्राइबसे तक सचीरेखर दिया दोस्टों हम में बता मैं वा नसे तैमे 몰ंकी घाने की स्थीर न मुसोर में आइड़। नचमा 妹ं पर दोस्तों के र क्रोसपरा बसक्र दा आख के मत्ही तों सब्सक्राइबसे किस व्हाइब तीन मिल्टर है आए अब हमारा की तुसरा है केस्ट टू आपको एक्जाम इसी तरह लिखना है दोस्तों नहीं दूखिए तिरज़ पी-क्यू-आर ने क्या क्या दिया है दोस्तों तो पी-क्यू का फेलडू दिया हुआ है तीन मीटर अट ठीठा दिया हुआ है साथ डिगरी तो हमको दिखाना क्या है दोस्तों साइन ठीटा साइन ठीटा बरावर पीक्यू बट्टा पी आर साइन साथ डिगरी का भेलू पीक्यू केतना दिया हुआ है दोस्तों तीन बट्टा पी आर तो साइन साथ के अबेलों रूट थीरी वाइटू होता है दूसरे लिए रखेंगें रूट थीरी वाइटू बराबर 3 मट्टा देखें तो दूसरे यहां पर आपके स्क्रीन चमक नहीं लेगा रहा है है नहीं चमक रहें अथि हाँ चले देखे तूरी वेसे करें रूट थीरी और गिल्ली चौरीबोर 2 आपके देखें है नाइड ही इहां पर यहां पर अब देखें दूस्त कि यार बराबर ऑद जो नीचे में हैं उसी को ऊपर नीचे से क्या कीजिए इंटू कर देजिए क्या कीजिए इंटू कर देजिए कितना हो जाएगा सिक्स रूट तीन आ जाएगा रूट नों का वर्मूल क्या होता है तो कितना आएगा दूस्तों दो रूट तीन मीटर हो गया दोनों का है निकालते हैं अब हम बने पुस्टन नमबर खोर की बोड़ चलिए अब इसे जल्दी से नोट कीजिए मैं साइड हो जाता हूँ मतलब जमीन परस हम एक खंबाू कमा मतलब मेनाता मेनाह कतले हैं वहद खंबारो कितना तेस sleeping का एंगल उननहाईन कुन, तीस डीरी का उनननहाईन कौल बना रहा है। तीस डीरी क्या बना है ? उनननन yhtौन तो हमको मिनार का उचाय बताएंगा, हमको दुरी बताएं कितना है? BOC हओधल वुचाय दूरी दिया है ? ніहें मतलब रहा है ? प्रेट, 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 प्रेट c में, टिरहां कॉन सा तर्म है 참 कहा देना, समय को तो 10 बिट है अबराबर, abhatta bc, 10 30 डिली, ab μέरे जित ओर दे को नहीं दिए वहाँ दूसतो up anything, ई तर नहीं दिया वहाँ दोस्तो, ibhatta bc है, ab निचा है अब ळुदक भने को छिरो करना है उपार निचे रूट थीन सा तेजिए दूस्तों इंड DJ करते हैं तो कितना पिस केका तुस्तों टीस रू तीन अरू तीन टिन रूंट hai नो कम यिदिभी है तेस ही नहीं चाहिए टिस यहना फोगा तुल्य Inspire तोस्तो दस रूट तीन मिटर इस प्लो मिनार का उचाहिए वता दिया ना मिनार को चाहिए उक्वाधार दिया वा था लंग निकालना था इसलिए लोगने डेल डेटेटा कर जोच किया समझ गे तोस्तो समझ गये ना नहीं समझे तो कमेट कीजेगा फिर आपको बताऊंगा चलिए आप इसे नोट कीजिए अब मैं आपको पांच नूबर बताऊंगा चलिए दोस्तो अब में बड़ी कोस्चन नूबर 5 क्यों है देखे दोस्तों कुस्चन नूबर 5 ध्यान से सुनेगा आम नहीं क्या करें एक लड़ता है आसमान में गुड़ी उड़ा है मतलब पत चोर्णा कितना उपर बड़ा रहते दोस्तों जमीन से साथ मेटर यंघर बट रहें मतलब यू बर मतलब मतलब सक तमुर हो हुआ है ना जो डोरी से बंदा हुआ है वह लठका पक्रावय है यह तना हुआ है यह टोपना हुआ उस डोरी कागा कौन को बताना है कि वह क forwards तो उसमें जो ध्धागा लगा हुआ है उस ध्धागा के लभाई कितना है तो पारिस्प देना चाहते तो देखिए डूस्तू हमको जमिन से उचाई दे दी है ना साथ मिटर एंगल में ने दीया आए ओना है करन निकालना है मतलब साई ठीटा साइब धिया हुआ है एच निकालना है एक किसका समध्न होता है साइटेक होता है आ को दिखना किसे है दोस्तों माना की दोरी की लंबाए हमको दोरी की लंबाए नहीं दोरी बोले ये धादा बोले जो भी बोले उसको हम क्या मानने कुछ नहीं मानने एसी मानने क्या मानने दोस्तो एसी मानने उचाई कितना दिया हुए दोस्तो मतलब एभी कितना दिया हुए दोस्तो शाट डिटर, एंगल केता दियाओ दोस्तो, 60 डिगरी, तो इसलिए तिरभूज एबी सी में, क्या हो दोस्तों तिरभूज एबी सी में साइन डेटा, क्या होगे दोस्तों, एबी बटा सब्सक्राइबिए उन्हें टुर्थ कुर्ष ऑमन्हें, स॑प दन्हीं कद्पारु है नाज़ाओं तुराय प्राइब शैर्ट मेंद्पारा है, अम्हें आक जाने fan उन्हें तो सब्सक्राइब शेडिगारएब साथ डिटी एए सी बराबर साथ बटा रूट तील हमने कसम खाक रखा किनेचे एक भी रूट को नहीं रहने देने एक भी रूट को नहीं रहने देना दोस्तु साथ बटा रूट तील गुना रूट तील बटा रूट तील देखे दोस्तु क्या होगे है साथ रूट तील होगे दोस्तु साथ बोरा तो कित्ना होगे दोस्तु होगे दोस्तु एक सो बीस हो जयां एक सो बीस सो रिल तो सो जोगया चूट लिए दहरिए कि रूट तील रूट से रूट Nevada से रूट उनों के रहे हैं एक सब्सक्राइए था तो यह कितना है कि दोस्तों 40.3 मेटर यह धागा का लंबाई यह धागा का लंबाई जो जमीन से उपर जा रहा है आप दोस्तों यह ABC है ना आज मैं आपको पांच कोश्चन बताए तो इस तरह करके मैं आपको इस वीडियो कमस्क्राव दो यह तीन पाट बताऊंगा जिस आपका जेकोड़ दोजयर पचीस का सारा कोश्चन के लिए हो जाएगा दो यह तीन पाट में आपको इस आपका सारा कोश्चन के लिए रोजएगा फिर मैं आपको इंपोर्टेंट कोश्चन बताऊंगा जिसका एकजाब में आने का जो प्रोबैबिलेटी यह संभावना है वो बहुत ज्यादा है ठीक दोस्तों अब आप इसे नोट कर देजिए अब हम मिलते नेक्स वीडियों कोश्चन ओबर सीक्स से क्योंकि दोस्तों वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं बनाना है छोटा ही रगना है दो तिन पांट में रहे चलेगा ताकि आपको समझ अच्छी से है अब जीतना कोश्चन है दोस्तों आप नोट कर दिजिएगा और प्रेक्टिस कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा ताकि आपका सारा कुछ से डाउटोट किलियर हो जाए और आपका नमबर परिछन अच्छा है पांच में बाच माक्स आएगा दोस्तों टेंसर नहीं लीजिएगा ठीक अब हम मिलते नेक्स वीडियो में आप चैनल को सबस्क किजिएगा दोस्तों को सेर किजिएगा जो जो क्लाश 10 का जैक बोड के देने वाले सवर 205 में उनका नमबर आना ठीक से 20 में 20 आएगा यह आपको दावा के साथ बोल रहा हूं ठीक दोस्ता प्रेक्टिस अच्छे से किजिएगा खेले आप में चलता हूं अब मिलते नेक् आप सिक्स के साथ आप नोट करें जीए